सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। साथियों, ये वीडियो मैंने उन शिक्षकों के लिए बनाई है जो ग्रीष्मावकाश, मध्यावधि अवकाश या शीतकालीन अवकाश के दौरान विभिन्न प्रकार की ड्यूटी करते हैं। तो ऐसे जो शिक्षक इन अवकाशों में अपनी ड्यूटी करते हैं, इन शिक्षकों को इन ड्यूटी दिवस के एवज में उपार्जित अवकाश मिलती है, पीएल मिलती है। उस उपार्जित अवकाश को, पीएल को शिक्षक साथियों को सर्विस बुक में जुड़वाने की सही प्रक्रिया क्या है, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें और अच्छे से समझें। दोस्तों, मैंने ये जो वीडियो है, ये मेरे पास कई शिक्षक साथियों के फ़ोन आए हैं कि अभी ग्रीष्मावकाश में हमने कोविड नाइन्टीन में ड्यूटी दी है, हमारे एसडीएम साहब ने पीएल का ऑर्डर नहीं निकाला है, या हमारे कलेक्टर साहब ने, सीबीओ साहब पीएल नहीं दे रहे हैं। तो ऐसे जो शिक्षक साथी हैं, कृपया इस वीडियो को अच्छे से देखें। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बात अच्छी तरह समझा देता हूँ कि शिक्षक वेकेशन विभाग के कार्मिक होते हैं। शिक्षक का मतलब तृतीय श्रेणी अध्यापक, शिक्षक लेवल वन, लेवल टू से लेकर के वरिष्ठ अध्यापक, व्याख्याता, प्रधानाचार्य, ये सभी वेकेशन डिपार्टमेंट के कर्मचारी हैं। और राजस्थान सेवा नियम बानवे बी के अनुसार वेकेशनल विभाग के कर्मचारियों को जो अवकाश होते हैं, लंबे अवकाश जैसे मध्यावधि, ग्रीष्मावकाश और शीतकालीन अवकाश, इन दिनों में कार्य करने के एवज में अधिकतम पंद्रह दिवस का उपार्जित अवकाश देय होता है। तो दोस्तों, कई शिक्षक साथी कहते हैं कि हमारे पास या हमारे एसडीएम साहब ने अभी ग्रीष्मावकाश में बीएलओस को ड्यूटी पे लगाया या कोविड नाइन्टीन ड्यूटी पर Teachers को लगाया, लेकिन हमारे एसडीएम साहब ने ऑर्डर्स जारी नहीं किए हैं। तो ऐसे शिक्षक शिक्षक साथी स्पष्टतया समझ लें, हमारा जो शिक्षा विभाग है वो विश्रामकालीन विभाग में आता है और विश्रामकालीन विभाग यानी वेकेशनल डिपार्टमेंट के अधिकारी और जो कर्मचारी होते हैं उन्हें साल भर में सिर्फ पंद्रह PL मिलती है। एक वर्ष में पंद्रह उपार्जित अवकाश उनके सर्विस बुक में जुड़ जाती है। जो गैर वैकेशनल डिपार्टमेंट होते हैं उनके अधिकारियों और कर्मचारियों को साल भर की तीस PL मिलती है। तो हम सभी शिक्षक साथियों को जो पंद्रह PL कम मिलती है वो ग्रीष्मावकाश, मध्यावधि अवकाश और शीतकालीन अवकाश हमें मिलता है, इस कारण से कम मिलती है। तो आरएसआर में ये सारा दे रखा है। आरएसआर का नियम 91 क के अनुसार ये हमें पंद्रह उपार्जित अवकाश ही दे होते हैं। विद्यालयों, पॉलिटेक्निक कॉलेज, कॉलेज और जो भी इस तरह की संस्थाएं होती है, शैक्षणिक संस्थाएं होती है, उनको साल भर में सिर्फ पंद्रह PL मिलती है। अब देखिए, ये है आरएसआर का नियम नाइनटीन नाइन्टी टू बी, इसे आप देख लें अच्छे से। विश्रामकालीन विभाग का कोई कर्मचारी, विश्राम विश्रामकालीन विभाग यानी vocational department, school vocational department में आते हैं शिक्षक साथी सभी इसी में आते हैं। कोई कर्मचारी यदि किसी कैलेंडर वर्ष में विश्राम कालों का उपभोग नहीं कर सके, विश्राम काल का मतलब मध्यावधि, ग्रीष्मावकाश, शीतकालीन अवकाश का उपभोग नहीं कर सके तो उसे अनुपयोजित विश्राम कालों वेकेशंस के बदले में पंद्रह दिनों के अनुपात में उपार्जित अवकाश दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आप इस बात को क्लियर समझ लें, अगर किसी भी शिक्षक साथी की किसी अधिकारी के द्वारा, उच्चाधिकारी के द्वारा लिखित में ड्यूटी निकालकर ग्रीष्मावकाश में, शीतकालीन या मध्यावधि अवकाश में ड्यूटी लगाई जाती है, ऑफिशियली ड्यूटी लगाई जाती है और वो विधिवत उस ड्यूटी आदेश की पालना में इन अवकाशों में अगर ड्यूटी करता है तो उस ड्यूटी के बदले में इस राजस्थान सेवा नियम बानवे बी के अनुसार उसे पीएल देय होगी। इसके लिए किसी भी एसडीएम साहब का, कलेक्टर साहब का, डीओ साहब के आदेश की आवश्यकता नहीं है। ये आरएसआर rajasthan service rules है, अपने आप मिलेगा। इसलिए मेरे जितने भी शिक्षक साथी हैं जो इन अवकाशों में अगर विधिवत ड्यूटी करते हैं, यानी लिखित आदेश उनका ड्यूटी के लिए होता है, बाकायदा अपने स्कूल से रिलीव होके जाते हैं और ड्यूटी के बाद उनको ड्यूटी सर्टिफिकेट ऑन ड्यूटी मिलती है, तो वो पीएल लेने के हंड्रेड परसेंट हकदार हैं। अब इसका प्रोसेस क्या है, सही प्रक्रिया क्या है, हम इस पीएल के लिए कहाँ आवेदन करें और हमारी सर्विस बुक में कैसे जुड़ाएं, इसके लिए इस वीडियो को आप आगे देखें। देखिए दोस्तों, मैंने उदाहरण दिया है एक प्रार्थना पत्र के माध्यम से। ग्रीष्मावकाश, मध्यावधि अवकाश और शीतकालीन अवकाश में उन सभी शिक्षकों को पीएल मिलेगी जो किसी विधिवत आदेश के द्वारा ड्यूटी दी, दी है जिन्होंने, और जो अपनी स्कूल से रिलीव होकर ड्यूटी पे गए हैं और जिनके पास उस ड्यूटी का उपस्थिति प्रमाण पत्र है। इसके लिए लेवल वन और लेवल टू से लेकर के प्रिंसिपल तक जो भी शिक्षक साथी हैं उनको अपने मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी को इसके लिए आवेदन करना है। ये एक एप्लीकेशन मैंने बनाई है, देख लें आप। इस तरह से एक प्रार्थना पत्र आपको लिखना है। सेवा में श्रीमान मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी महोदय, ब्लॉक का नाम जिला, द्वारा श्रीमान प्रधानाचार्य। आप अपनी स्कूल के प्रिंसिपल साहब के थ्रू लिखें। सब्जेक्ट में आप लिखें ग्रीष्मावकाश में कार्य करने के एवज में उपार्जित अवकाश का स्वत्व प्रदान करने बाबत। ग्रीष्मावकाश के बजाय अन्य अवकाश हो तो वो लिख दें। महोदय, सादर निवेदन है कि श्रीमान मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी भीलवाड़ा के आदेश क्रमांक इतने इतने के अनुसार मैंने दिनांक एक छः दो हज़ार बीस से बीस छः दो हज़ार बीस तक कुल बीस दिन ग्रीष्मावकाश में निःशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण कार्य हेतु अपनी उपस्थिति पाठ्य पुस्तक मंडल डिपो में दी है। अतः मुझे ग्रीष्मावकाश में कुल 20 दिन कार्य करने के एवज में छः दिवस के उपार्जित अवकाश का स्वत्व प्रदान करने का कष्ट करें। भवदीय आपकी डिटेल लिखें और इस लेटर के साथ आप संलग्न करें वह आदेश जिससे आपकी ड्यूटी लगी है छुट्टियों में, आपकी स्कूल से रिलीव होने का आदेश और आपका उपस्थिति प्रमाण पत्र। और इस आपके प्रार्थना पत्र को द्वारा आपके स्कूल प्रिंसिपल के डिस्पैच करके भिजवाएं। तो दोस्तों, इस तरह विधिवत प्रोसेस से अगर आप अपना प्रार्थना पत्र अपने सीबीओ साहब को भिजवाते हैं तो वहाँ से आपके पीएल स्वीकृति का आदेश जारी होता है। आदेश मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए आदेश, ये आदेश देखिएगा आप। ये मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी सुवाना का आदेश है। इसकी ऊपर की लैंग्वेज मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ। शीतकालीन अवकाश, मध्यावधि अवकाश, ग्रीष्मावकाश में कार्य करने एवं प्रशिक्षण में भाग लेने के एवज में प्रति तीन दिवस पर एक दिन का उपार्जित अवकाश पीएल निम्न कार्मिकों को कॉलम संख्या छः में अंकित कार्य करने के एवज में कॉलम संख्या नौ में अंकित दिवसों का उपार्जित अवकाश का स्वत्व राजस्थान सेवा नियम 92 बी के तहत उनकी सेवा पुस्तिका में इंद्राज करने की स्वीकृति प्रदान की जाती है। ये देखिए आदेश है। राजेश कुमार शर्मा, व्याख्याता, स्कूल का नाम, सत्र, कार्य किया इन्होंने लोकसभा आम चुनाव 2019, यातायात प्रकोष्ठ में ड्यूटी दी है, बत्तीस दिन काम किया है, कुल दस पीएल का ऑर्डर हुआ है। तो दोस्तों, ग्रीष्मावकाश, शीतकालीन और मध्यावधि अवकाश में आपने चाहे किसी प्रकार का कोई प्रशिक्षण प्राप्त किया हो, चुनाव संबंधी कार्य में ड्यूटी दी हो, ये देखिए निर्वाचन कार्य, प्रगणक कार्य, बीएलओ का काम किया हो, अपनी स्कूल में निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण का काम किया हो, या ओपन स्टेट ओपन बोर्ड परीक्षा का जो शिविर लगता है, कॉन्टैक्ट शिविर, संपर्क शिविर, उसको अटेंड किया हो, मिड डे मील संबंधी कोई काम किया हो, या और भी किसी भी प्रकार का कार्य विधिवत आदेश द्वारा किया हो तो आरएसआर के नियम बानवे बी के तहत आपको उपार्जित अवकाश शत प्रतिशत मिलेगा। इसके लिए किसी अन्य आदेश की ज़रूरत नहीं है। अभी कोविड नाइन्टीन में जिन शिक्षकों ने ड्यूटी की थी, उनके लिए डायरेक्टर साहब बीकानेर का एक आदेश आया था कि ऐसे शिक्षक जो मुख्यावास से बिना सूचना दिए मुख्यावास छोड़ के चले गए थे, उन शिक्षकों को ग्रीष्मावकाश में ड्यूटी के बदले में पीएल नहीं मिलेगी। अदरवाइज आप अवकाश में काम करते हैं तो आपको पीएल मिलेगी। आप इस तरह विधिवत प्रोसेस से अपना प्रकरण बना के अपने सीबीओ साहब को भेजें, वहाँ से ऑर्डर जारी होगा और उस ऑर्डर का हवाला देते हुए आपके स्कूल प्रिंसिपल या आपके पीईओ आपकी सर्विस बुक में वो पीएल ऐड करेंगे। तो दोस्तों, आप सभी शिक्षक साथियों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें उनकी पीएल का हक मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।